है गाइस मुनुता गेरेज में एक बार फिर आपका स्वागत है काफी समय बाद तो कुछ कुछ मॉडिफिकेशन मैंने की है दम छोटी सी है सफारी स्टॉम में तो आपको दिखाता हूं पर में इसका अलॉइ विल है जो काफी समय से था तो मुझे ऐसा लग रहा था चेंज क कर वाद हूँ तो पर मैंने इसे घर में किया थी तो चलहीं देखते हैं चिड़ी-चोडी 16-inch के, आप देख सकते हैं, तो यह मैंने कलर किया है, आप देख सकते हैं, जैसे की, मास्किंग टेप से, अच्छा दूर जाना, मास्किंग टेप लगा के मैंने कलर किया है, मैट ब्लैक है यह, आप देख सकते हैं, इसका पहले का वैसी का वैसी है, उसमें कोई चेंजेज नह मैं वीडियो में डाल दूँ इसकी लिंक, हमेजन से मैंने मंगाया था वाकि लूख आप पताईए कैसा रहा है गाड़ी काफी एनांस हो गया है इसके अलाएबी काफी सही लगते हैं बट मैं चाह रहा था कि पुरे मैट ब्लैक करों पर सोचा कि कुछ अलग किया जाए इस टाइप की डिजाइंग मैंने किया है तो गाड़ी का लुक ऐसे आ रहा है आप देख सकते हैं तो यह जो कलर हुआ यह अंदर से भी ब्लैक है पूरा का पूरा और फ्रेंट में मैं मास्क उनके पलगा के जो किया हूं यह आप देख सकते हैं लुक सही आया है और कुछ-कुछ थोड़ी-थोड़ी मॉडिपिकेशन है जैसे कि यह LED लाइट लगाई है मैंने जब जंगल सफारी जाता हूं उसके लिए और यह मेरे खल से सफारी स्टॉम वालों को बहुत पसंद आएगा यह आप देख रहे हैं डी-ार-एल पार्किंग लाइट है जिसको भी मैंने इस्टॉल किया है अप गाड़ी का लुक ऐसा आ रहा है कुछ-एसे देख सकते हैं आप यह सिक पार्किंग में है कोई ब्रेक रेक में नहीं डलवा है मैंने और खाफी सही आ रहा है स्लीक है LED नॉर्मल सी LED है कोई ज्यादा कॉस्किंग वाली LED नहीं है वाटर्प्रूफ है पर वह गाड़ी का लुक बहुत अच्छा हो गया है आप देख सकते हैं तो गाइस वीडियो अच्छी लगी होगी और कुछ भी कोशन होगा आप उठ सकते हैं तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताए लाइक शेयर और सब्स्राइब जरूर कीजिए क्योंकि मेरे आने वाले वीडियो आप तक नोटिफिकेशन के द्वारा पहुत सकें तब तक ले डूप टेक केर